नमस्कार दोस्तों वोई शौफ जैसल मेर में आपका स्वागत है राजिस्थान और खजूर की खेती अपने नए आयाम गड़ रही है तो इसी कड़ी में हम आज आपको बताएंगे खजूर की खेती के बारे में जान करें यहाँ अपने कौन कौन सी जो फसल है वहाँ खजूर की तैयार इस अपने जो रिगिस्थान है जैसे जैसे मेरे बारे में कौन कौन सी अपनी जो नसल यहाँ उगा सकते हैं उसकी क्या नाम है या वहाँ जो अगर कोई लेना चाहिए उसमें क्या-क्या खेत में अपन उगा सक इह जो आप अभी खड़े हैं इहां सारी 9 विराटियां लगी हैं अच्छा का दरावी जामली खलास लरै खुनेजी लगलाज excuse अश्छा शगयी लगी अच्छा यह तो और यह जो हैurg alsoょ अधा कि cry करके आती और एलेंड शिटी जब दे वह मदसरी मेल कि इसमें क्या होता है मदसरी डार मेन थोड़ा पोली निशन चो प्राग सकनी यहुम ज्लदी आ जाता है ऑच सो करmanas कि अधर नहीं जाएं पर आएं वह थोड़ी जल्दी आजाती है फूल इसके जल्दी आजाते हैं अच्छा उसके लिए अपने पास मालोग नामी का इस नर्व कि पोदेपन लगा रखें तो उसके अपोर नर्व कर लाएंगे अच्छा लिए उसको मजशरी के लगाने पड़ अच्छा पोदा हैं और इसमें पैदावार भी अच्छी है अच्छा एक पोदे की अपन क्या कीमत समझे जो जैसा करकुछान को लगाना चाहिए अब देखो इसमें अदगले विरेटियों पर आधा रिते हैं अच्छा जैसे मेरजूल हैं अच्छा मेरजूल तीन अजार अधाय पानी वाई एक हजार रूपई पर लेवर का फै इटें का मेरा अभी के इक हजार पोदा पर एक छिलोति के लेकर के एक कुंटल 20 किलो तक एक पोदे पर फल आता है और अगर कोई भाई यहां देखना चाहे तो वह क्या करें कहां पर आए आपका यह सेंटर ओप एकशिलेस सग्रा बोजगा खजूर फरम है यहां किस नो विरेटिया लगी है अच्छा यहां आए देखे और यहां सारी जानकर मिलेगी सब कुछ पोधे भी दिखाए जाएंगे अच्छा बिलकुल बहुत ही बढ़िया है और मलब यह मैन हाईवे पे भी आया वाई है यह भी सबसे बड़ा फाइदा है अच्छा बिलकुल बहुत ही बढ़िया जानकर यह आप इसमें जो नर और मादा दोनों है इसमें फचल बढ़िया कौन सा देता है फचल नर में खाली प्रॉट्त कोम लॉटने लगते हैं जानकर कुन वन द युद्ध करते मादार्ना पड़ने धुर्फ ड़नीलगा तोअगर फ़ल बिलकाद्य नहीं बनेगा जैसे को इस बारे में पुरी जण कर लेना चाहे तो वैस सेंटर में आकर ले सकता है अच्छा वहाँ आने के बाद यहां कितने दिन उसको लगें इसको ट्रेनिंग लेने में यहां अब जनौरी में शुरू हो रही हैं अच्छा आइए यहां शीक्षिये और सबसें अमुल्य नहीं नहीं है और मेरे चीज़ है इस पोदे से एक सकर्स निकलता है अच्छा जो कि अपने खेट में लगाना चाहे या आपने बेचना चाहे तो दस पोदे ओर त्यार कर सकते हैं पोदे से बहुत ही बढ़िया बात है और वह कोद्या सकर्श है फट्रेश के परेशी लिये हैं अच्छा वह भी आप प्रेस्टिक्षन यहां देदो कि निकलना कैसे किस तरो तैयार करना है वह हो रहे हैं तयार और उसका भी अंपूरी ट्रेनिंग पेडिवे अच्छा बहु और उसको तयार करने में 3000 तक का खर्चा आता है बहुत ही बढ़िया जानकारी दी है तो फिर और कुछ जानकारी लेंगे तब तक के लिए हम वाई शॉप जैसल मेर से सागरा भोज का खजूर फॉर्म हाउश जैसल मेर